रगु और मोहन पडोसी थे रगु मुफलिस था और मोहन दौलतमंद रगु मजदूरी करता था और अपनी पुरानी साइकल से सफर करता था मोहन रईस था और नई-नई गाड़ियों में सफर करता था कैसा है रगु? कई रोज होगे तू नजर नहीं आया? अच्छा हूँ, बच्चे की फीस के लिए ज़्यादा काम करना पड़ता है देर रात को लोटता हूँ ठीक है, पैसे मैंने जय के पुराने कपड़े निकाल कर रखे है भाबी को भेज कर मंगवा ले ना? ठीक है, कहे तूँगा मोहन हमेशा अपने पैसो का रौब दिखाया करता था शाम को जब रगू घर लोटा अरे सरला, सुब मोहन भाई मिले थे कह रहे थे लक्षमन के लिए कुछ कपड़े रखे हैं तुम्हें काम करो, वहाँ जाकर लिया हो ठीक है, मैं अभी जाती हूँ वैसे भी लक्षमन के सारे कपड़े फढ़ चुके हैं सरला मोहन के घर गई आओ सरला, मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रही थी कैसी दिख रही हूँ मैं? बहुत खोब सुरत ये साड़ी मुझे इनोंने तौफे में दी है बीस हजार रुपए की है बहाप रे तुम पर बहुत अच्छी लग रही है तु लक्षमन के लिए कपड़े लेने आई है ना? हाँ हाँ रुक, लाती हूँ शुदा अंदर वाले कमरे में गई और वो एक पोटली भरकर बाहर ले आई इसमें जैके पुराने कपड़े है और मेरी कुछ परानी साड़िया भी मैं तो उन्हें अब पहनती नहीं कम से कम तू ही पहन ले ठीक है शुक्रिया शुदा अपनी रईसी का दिखावा कर रही थी लेकिन सरला अपने खांदान की बहतरी सोच रही थी सरला कपड़े लेकर खोशी-खोशी घर लोठी लक्षमार अरे देख मैं तेरे ले क्या लाई हूँ लक्षमार नए कपड़े देखकर बेहद खोश होता है शुदा ने मुझे कुछ साड़िया भी दी है कह रही थी कि वो अब इन्हें नहीं पहन थी ठीक है वैसे भी लगता नहीं कि इस साल में तुम दोनों के लिए कपड़े खरीद पाऊंगा कोई बात नहीं मैं इसी में खुश हो कि हमें वक्त पे खाना तो मैं असर हो जाता है अमा ये कपड़े तो बहुत अच्छे हैं बिल्कुल जै की तरा जै की तरा नहीं जै के ही है तगने मैं क्यू पहनो क्योंकि जै को ये कपड़े छोटे हो रहे हैं और तुझे ये एकदम बराबर होंगे वो भी है सरला ने लक्षमन को बहला दिया था और वो कपड़े पहने के लिए राजी हो गया आंगन में अकसर दोनों बचे एक साथ खेला करते थे अब मेरी बारी है जै तुँ आखें बंद करके गिन मैं छुपता हूँ ठीक है जै ने अपने आखों पर हाथ रख लिया और गिनने लगा एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, आ रहा हूँ मैं जै और लक्षमन एक साथ खेलते हैं ये बात जै के वालिद मोहन को हर गिज़ अची नहीं लगती शुपता, तुम्हें कितनी मर्तबा कहा है कि जै को इस फटीचर लक्षमन के साथ खेलने ना दिया करो मैंने तो कई मर्तबा उसे समझाया है लेकिन वो है कि मेरी एक नहीं सुनता ऐसे फटीचर लोगों से दोस्ती करेगा, तो खुद भी फटीचर बन जाएगा आप ऐसी अनाप्षना बाते क्यों कर रहे हैं, बच्चा है, एक न एक रोज समझ जाएगा जितनी जल्दी समझे उतना अच्छा है जब जए घर लोटा तो शुईता ने उसे डाटा, लेकिन बच्चों को कहां ये सब उँच नीच का समझ आता है वो तो मुस्कुरा रहा था कुछ रोज गुजर गए, वो और ने अपने घर में नया एसी लगवाया वाँ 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 ये एसी की हवा कितनी ठंडी है, मानो हम कश्मीर आ गए है हाँ, इतनी गर्मी में एसी की ठंडी हवा सुकून देती है पूरा खांदान एसी की ठंडी हवा खा कर खुश था कुछ देर बाद, जय लक्षमन के साथ खेलने बाहर गया और बाहर आते ही उसे पसीना छूटने लगा अरे जय, तुझे इतना पसीना की छूट रहा है मालूम नहीं, घर पे ठंडी ठंडी एसी की हवा खा रहा था और बाहर आते ही ये हाल हो गया तिरे घर पी एसी आया है? हाँ, मैंने कभी एसी की हवा नहीं खाई इसमें क्या है? तो चल, मैं तुझे एसी की ठंडी हवा खिलाता हूँ जै लक्षमन का हाथ पकड़कर उसे अपने घर के अंदर ले गया अंदर सोफे पर मोहन और श्वेता बैठे थे अरी वा, ये तो वाकई बहुत ठंडा है मैंने कहा था ना? हाँ लक्षमन वहां रखे एक कुरसी पर बैठने जाही रहा था की रुख जा, कहां बैठ रहा है? वो कुरसी तेरे जैसे फटीचर के लिए नहीं है जै तुझे कितनी मरतबा कहा है कि इसके साथ ना खिला कर तू किसी की बात सुनता क्यों नहीं है? ये लड़का एक भिकारी है, भिकारी ये बात सुनकर लक्षमन रोने लगा और वो रोते रोते घर से बाहर चला गया और रोते रोते लक्षमन सामने वाले पेड़ के नीचे जाकर बैठ गया तब ही एक जईफा खातून लक्षमन के पास आई क्या बात है बेटा, तुम रो क्यों रहे हो? लक्षमन ने पूरा किस्सा बताया मेरे वालिद के पास पैसे क्यों नहीं है? जेके वालिद के पास इतने सारे पैसे है और हमारे पास कुछ भी नहीं बस, इतनी सी बात ये सब तो मैं अभी दुरुस्त कर दूँगी कैसे? उस जईफा खातून ने एक ताली बजाई महा देखो और उन्होंने देखा कि मोहन और श्वेता घर से बाहर दोड़े चले आ रहे थे एंउपर वाले ये का ये कितनी गर्मी कैसे हो गई नए, ऐसी से गर्म हवा कैसे निकल रही है? इससे गर्म हवा नहीं आ कहते हैं, आग श्वेता और मोहन गर्मी से नाच रहे थे जै कहा है? वो तो ऐसी की ठंडी हवा खा रहा है उसे गर्मी नहीं लग रही अच्छा है अभी तो जादू बागी है जईवा खातूर ने एक और ताली बजाई और इस मर्दबा लक्षमन को अपनी अम्मी की चीक सुनाई दी लक्षमन दोड़ता हुआ अपने घर गया तो उसने देखा कि पंखे से सुने के सिक्के बरस रहे थे हाँ ए उपर वाले ये कैसे मुम्किन है लक्षमन की आँखे भी भटी की भटी रह गई पूरा घर सुने के सिक्कों से भर गया था अम्मा क्या अब हम अमीर बन गए हाँ बेटा बहुत अमीर लक्षमन को जईव खातून का खयाल आया वो दोड़ कर पेड़ के पास आया तो वहाँ वो जईवा खातून नहीं थी वो जा चुकी थी जईवा खातून ने अपने जादू से लक्षमन के खानदान की जिन्दगी बदल दी अब वो लोग बहुत अमीर बन चुके थे उनके पास भी बड़ा घर, गाड़ियां और धेर सारे पैसे थे लक्षमन की सारी खौईशे मुकमल हो रही थी और अब मोहन कभी अपने बेटे को लक्षमन के साथ खेलने से नहीं रोकता था जादूई पंखे ने दोनों बच्चों के दर्मियान की दूरियां खत्म कर दी